मणिपुर के मुद्दे पर संसद में चल रहा गतिरोध कम होने के बजाय और बढ़ता जा रहा है। इस बीच बड़ी खबर सामने आई कि मोदी सरकार के खिलाफ विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव लाएगा। विपक्षी गठबंधन इंडिया की बैठक में इसे लेकर फैसला किया गया। बैठक में यह तय हुआ कि विपक्ष मणिपुर के मुद्दे पर सदन में पीएम के बयान की मांग पर कायम रहेगा। और आज क्या कुछ हुआ संसद में, देखते हैं ये रिपोर्ट। संसद के मानसून सत्र का आज चौथा दिन था। दोनों ही सदनों में आज भी मणिपुर का मुद्दा छाया रहा। विपक्ष संसद के दोनों सदनों में PM Modi के बयान की मांग पर अड़ा है। वहीं सरकार ने विपक्ष की मांग को खारिज कर दिया है। आज सुबह संसद की कार्रवाई शुरू होने से पहले BJP ने संसदीय दल की बैठक की, जिसमें खुद PM Modi शामिल हुए। वहीं विपक्ष ने भी कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge के नेतृत्व में बैठक की। बैठक में सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाने का फैसला किया। मणिपुर मुद्दे पर आज लोकसभा और राज्यसभा में जमकर हंगामा हुआ। लोकसभा की कार्रवाई शुरू हुई, विपक्ष नारेबाजी करने लगा। स्पीकर ने तीन मिनट बाद ही सदन को दो बजे तक के लिए स्थगित कर दिया। यही स्थिति लोकसभा के दोबारा शुरू होने पर भी बनी रही। सांसदों ने सदन में नारेबाजी की और अध्यक्ष के आसन के पास पहुंचकर इंडिया फॉर मणिपुर के पोस्टर दिखाए। इसके बाद लोकसभा दोबारा पाँच बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। उसके बाद जैसे ही कार्रवाई शुरू हुई, वैसे ही विपक्ष ने मणिपुर का मुद्दा उठा दिया। इसी दौरान सरकार ने कई बिल पेश कर दिए। उधर राज्यसभा में भी ऐसे ही हालात रहे। मणिपुर के मसले पर चर्चा की मांग को लेकर कांग्रेस और आप समेत विपक्षी दल स्थगन प्रस्ताव लाए थे। तीसरी बार राज्यसभा की कार्रवाई नारेबाजी के बीच शुरू हुई। बाद में दो घंटे से ज्यादा समय तक कार्रवाई चलती रही। बाद में इसे 26 जुलाई तक के लिए स्थगित कर दिया। कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने आप सांसद संजय सिंह के निलंबन पर कहा, संजय सिंह के निलंबन पर धनखड़ साहब ने खुद से फैसला नहीं लिया। जब सदन के नेता Piyush Goyal का इशारा आया, उसके बाद धनखड़ साहब ने ये फैसला लिया। db live ki report.